किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel kisan samriddhijeevan में। किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से हम gehu ki kheti के संबंध में यह बताने वाले हैं कि gehu ki kheti में जब इस अवस्था में आपका गेहूं हो, जैसा कि आप देख रहे हैं ये गेहूं की अवस्था है। आप देखिए जो है नीचे से जो है गेहूं आपका जो है मतलब पोट आने, इसमें नी-, नीचे से तने में मोटाई आ गई है। देखिए मतलब ये पोट आने की अवस्था है। जब इस अवस्था में आपका गेहूं हो तो गेहूं में कौन सा आप छिड़काव कर सकते हैं जिससे आपकी गेहूं की पैदावार बहुत ज़्यादा होगी। जैसा कि ये देख रहे हैं नीचे से मोटा मोटा होने लगा। किसान मित्रों, वीडियो के लास्ट तक आप बने रहेंगे जिससे हम आपको संपूर्ण जानकारी आपको दे पाएंगे कि इस अवस्था में कौन सा स्प्रे करने से आपके फसल में बेजोड़ पैदावार मिलेगी, उत्पादन बहुत अच्छा होगा, बालियां लंबी मोटी आएंगी और फसल का विकास बहुत अच्छा होगा। किसान मित्रों, इस अवस्था में जब आपका गेहूं हो, इस अवस्था में आप जो है npk 0 52 34 का आप छिड़काव कर सकते हैं। npk 0 52 34 में इसमें जो है फास्फोरस की मात्रा और पोटेशियम की मात्रा रहती है। तो फास्फोरस का काम क्या रहता है कि आपके गेहूं में जड़ का विकास करना और पेड़ को मोटा करना और बालियों को मजबूत करना। और जो पोटेशियम का काम रहता है तो पोटेशियम जो है वो दाने के भराव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दाने में चमक, अ, वजन, और दाने में कलर अच-, अच्छा लाता है। तो जीरो बावन चौंतीस का आप स्प्रे करिए, आपकी फसल जो है बहुत बढ़िया आएगी, बहुत ही आपकी फसल में बेजोड़ पैदावार होगा। और इसके साथ साथ आप जो है Grofast organic diamond private limited company का आप जो है मैजिक सिक्स ले सकते हैं। मैजिक सिक्स, इसमें आपको चिलेटेड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिलेगा। इसमें आयरन, कॉपर, मैग्नीशियम, बोरान और मोलिब्डेनम और जिंक। तो जिंक की कमी की पूर्ति करेगा और बोरान की महत्वपूर्ण अहम भूमिका रहती है इस स्थिति में जब आपका गेहूं हो और जब आप माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आप देते हैं तो क्या करता है कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में जो बोरान है तो बोरान जो है वो आपके फसलों में, बालियों में परागण की क्रिया को सक्रिय करने का काम करता है, यानी परागण की क्रिया को सक्रिय करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है बोरान। और जिंक की कमी से जो है पीलापन नहीं आता है, नीचे से पौधा मजबूत होता है और दाने बहुत मस्त आते हैं। तो किसान भाइयों, आप अलग-अलग तरीके से आप घोल बना सकते हैं। प्रति एकड़ के हिसाब से आप npk एक के जी आप ले सकते हैं और चिलेटेड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो है वह आप जो है 100 ग्राम जो है प्रति एकड़ के हिसाब से आप लेके अलग-अलग बर्तनों में घोल बनाकर और इसके बाद दोनों को एक, अ, पंप में मिलाकर और आप स्प्रे करेंगे तो आपकी फसल में बेजोड़ पैदावार होगी, बहुत बढ़िया उत्पादन आएगा, आपकी बालियां लंबी मोटी होंगी और फसल का बहुत अच्छा विकास होगा, दानों का अच्छा विकास होगा, दानों में चमक, वजन, कलर सब कुछ आएगा।
तो किसान भाइयों, जब इस स्थिति में आपकी फसल अगर है, अगर गेहूं की फसल इस स्थिति में आपकी पहुंच गई है तो आप N P K zero बावन चौंतीस और साथ में आप जो है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, चिलेटेड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का आप जो है घोल बनाकर आप स्प्रे करने से बहुत बढ़िया आपको पैदावार मिलेगी। किसान मित्रों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर वीडियो अन्य किसानों तक शेयर करें, जिससे आपके माध्यम से अन्य किसानों को भी यह यूजफुल जानकारी प्राप्त हो सके। ओके किसान मित्रों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।